नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं गुलदाउदी फ्लावर प्लांट पर। अगर आपको लीफ माइनर यानी सफ़ेद पत्ती वाला रोग आपको दिखाई दे रहा है, यानी सफ़ेद धारी वाला रोग आपको दिखाई दे रहा है, तो उसको कैसे कंट्रोल करना है, उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस video में मिल जाएगी। तो देखिए, मेरे पास गुलदाउदी का यहाँ पे एक प्लांट है, इसको मैंने गमलों में लगाया हुआ है। इसमें देखिए, अभी मैंने जो लीफ माइनर के पत्ते हैं वो उनको तोड़ दिया है। तो इसमें आपको फिर भी आपको देखिए दिखाई देगा, मेरे यहाँ दिखाई देता हूँ यहाँ पे जो लीफ माइनर है, सफ़ेद पत्ती है जो आपका, इसको leaf curl के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा पत्तियों पर। सबसे पहला काम तो इसको कंट्रोल करने के लिए जो लीफ माइनर जो पत्तियाँ हैं, जो इफेक्टेड पत्तियाँ हैं, उनको तोड़कर अलग कर देना है, यानी उनको नष्ट कर देना है या कहीं आपको मिट्टी वगैरह में दबा देना है। तो और इसके बाद आपको इसको कंट्रोल कैसे करना है, इसके लिए आपको कैसा मिक्सचर बनाना है, उसकी जानकारी मैं आपको इस video में देने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों, आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला काम जो करना है लीफ माइनर को कंट्रोल करने के लिए, उसके लिए जो पत्तियां आपकी इफेक्टेड है उनको तोड़कर अलग कर लेना है। इसके बाद आपको जो स्प्रे बनाना है वो इस प्रकार बनाना है। आपको स्प्रे के लिए क्या क्या लेना है, आपको आपको लेना है एक लीटर की कैन ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो लीटर की कैन ली है। तो आपको एक लीटर की मात्रा बता रहा हूँ। आपके घर में कोई भी वेजिटेबल ऑयल मिल जाएगा, यानी सोयाबीन ऑयल या फिर आपका रिफाइंड ऑयल आपको लेना है। एक लीटर के हिसाब से आपको लेनी है दो चम्मच। तो यहाँ पे मैं दो लीटर मिक्सर बना रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं चार चम्मच डाल लेता हूँ। तो आपको एक लीटर के हिसाब से आपको दो टीस्पून आपको लेने हैं अपने वेजिटेबल ऑयल। साथ में आपको लेना है, अगर आपके घर पे मिल जाएगा वॉशिंग लिक्विड मिल जाएगा तो आपको एक चम्मच वॉशिंग लिक्विड लेना है एक लीटर के हिसाब से, या फिर अगर वॉशिंग लिक्विड नहीं है तो आप शैम्पू का यूज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको शैम्पू लेना है, एक शैम्पू आपको एक लीटर के हिसाब से आपको डाल देना है। तो यहाँ पे मैं एक लीटर के हिसाब से अपना एक शैम्पू डाल देता हूँ। साथ में अगर आपके पास नीम ऑयल है तो नीम ऑयल की मात्रा आपको एक लीटर के हिसाब से ढाई एम एल लेनी है। तो यहाँ पे मैं दो लीटर बना रहा हूँ, तो कम से कम मैं यहाँ पे पाँच एम एल यहाँ पे मैं अपना नीम ऑयल इसमें डाल देता हूँ। अगर आपके पास नीम ऑयल नहीं है तो आप यहाँ पे लौंग का तेल भी यूज कर सकते हैं। अगर लौंग और नीम का ऑयल नहीं है तो आप इन दोनों का मिश्रण बना कर अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। मिक्स करने के बाद आपको इसका स्प्रे करना है। वॉशिंग लिक्विड या फिर शैम्पू डालने का मेन रीज़न यहाँ पे ये है कि जा जो हमारा ऑयल है, वेजिटेबल ऑयल है, वो पानी के साथ अच्छे से घुल जाएगा, यानी जो हमारा वॉशिंग लिक्विड है वो ऑयल को और पानी को अच्छे से मिक्स कर देगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें तीनों प्रोडक्ट को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स कर लेता हूँ। इसके बाद मैं अपना इसमें मिक्स करने के बाद दो लीटर पानी डाल के आपको स्प्रे कर देता हूँ। स्प्रे रेडी करने के बाद आपको सिंपल शाम के समय में एक बार, सात दिन में एक बार आपको इसका स्प्रे कर देना है। स्प्रे अच्छे से करना है, मतलब पूरे प्लांट को आपको अच्छे से भिगो देना है इस स्प्रे से। इसका इफेक्ट आपको जल्दी देखने को मिलेगा। सात दिन के अंदर आपको एक बार इसका स्प्रे ज़रूर करना है। इससे क्या होगा, जो आपके गुलदाउदी फ्लावर प्लांट पर जो आपका लीफ माइनर रोग है उसको भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। साथ में लीफ माइनर पे आप प्लांट पर आपको एक रोग और मिलता है, जो कि चेपा एक मतलब काली चींटियाँ टाइप की आपके यहाँ पे रोग मिलता है आपको, तो वो भी आपका कंट्रोल हो जाएगा। तो अच्छे से आपको इस प्लांट को अच्छे से इस स्प्रे से नहला देना है, ताकि जो ये हमारा लीफ माइनर रोग है वो हम कंट्रोल कर सकें और इसका इफेक्ट भी आपको जल्दी देखने को मिलेगा।
तो इस मिक्सर का यूज करके आप गुलदाउदी फ्लावर प्लांट पर लीफ माइनर यानी leaf curl रोग को आप रोक सकते हैं, उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आज की video कैसी लगी? video अच्छी लगी तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और video को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.